दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर 16 और 17 अक्टूबर को पूरे झारखंड में होगी अच्छी बारिश। मौसम विभाग के अनुसार मानसून की विदाई पिछले सोमवार को ही हो चुकी है। वहीं पूरे झारखंड में अगले दो दिन मौसम साफ बना रहेगा। 14 अक्टूबर तक मौसम शुष्क रहेगा। 15 अक्टूबर यानी शुक्रवार को हल्की बारिश हो सकती है। 16 और 17 को पूरे राज्य में अच्छी बारिश होने की संभावना है। बता दें कि इस दौरान ठंड का एहसास होने के साथ ही तापमान में भी उतार चढ़ाव दर्ज हो सकता है। गौरतलब है कि 12 जून को झारखंड में मानसून का प्रवेश हुआ था। मौसम विभाग के अनुसार इस बार झारखंड में अच्छी खासी वर्षा हुई है। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। आदिवासी जमीन की जांच के लिए बनी विधानसभा की विशेष कमेटी को मिला अवधि विस्तार। झारखंड में आदिवासी जमीन की हेराफेरी की जांच के लिए बनी विधानसभा की विशेष कमेटी को एक्सटेंशन मिला है। 31 दिसंबर तक के लिए कमेटी को एक्सटेंशन दिया गया है। बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सुझाव पर कमेटी का गठन किया गया था। विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कमेटी की अवधि का विस्तार किया है। आपको बता दें कि झारखंड में बड़ी संख्या में आदिवासी जमीन पर गैर आदिवासियों के कब्जे की शिकायत है। सरकारी दस्तावेज में झारखंड में इक्कीस हजार से अधिक परिवारों की इक्कीस हजार एक सौ तिहत्तर एकड़ जमीन गैर आदिवासियों के नाम है। इसके अलावा अवैध कब्जा अलग से है। नए सिरे से झारखंड सरकार ने निर्देश जारी किया है कि गैर आदिवासियों द्वारा आदिवासियों की जमीन कब्जा से संबंधित प्रतिवेदन सभी जिला उपायुक्त को दें। जल्द होगी पंचानबे हजार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति, बहत्तर हजार नए पदों को मिली मंजूरी। झारखंड में जल्द ही पंचानबे हजार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है। आपको बता दें कि सरकार ने बहत्तर हजार शिक्षकों के नए पदों के सृजन के लिए मंजूरी दे दी है। वहीं पहले ही प्राथमिक स्कूलों में सत्रह हजार आठ सौ पैंतीस और मिडिल स्कूलों में चार हजार आठ सौ तिरानबे पद खाली हैं। मिली खबरों के अनुसार झारखंड सरकार फेज वाइज नियुक्ति प्रक्रिया अपनाएगी। पहले चरण में तीस हजार से पैंतीस हजार पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। इसमें आधे पद पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित किए जाएंगे। शिक्षक पात्रता परीक्षा पास यानी जेटेट पास पारा शिक्षक इसके लिए योग्य होंगे। पहले चरण की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होने के बाद अगले चरण के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। बता दें कि इसी दौरान राज्य सरकार नई शिक्षक पात्रता परीक्षा का भी आयोजन करेगी, जिसके लिए अभ्यर्थियों को भी नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होने का अवसर मिल सकेगा।
दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। झारखंड में रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक लाउड स्पीकर पर लगाई गई पाबंदी। झारखंड राज्य प्रदूषण बोर्ड की ओर से गाइडलाइन जारी की गई है। नए गाइडलाइंस के अनुसार, नए गाइडलाइंस के अनुसार रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक के लिए लाउड स्पीकर और डीजे के इस्तेमाल को प्रतिबंधित कर दिया गया है। नियमों का उल्लंघन करने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। झारखंड प्रदूषण बोर्ड के सचिव की ओर से इस बाबत आदेश जारी किया गया है। प्रदूषण बोर्ड की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि लाउडस्पीकर को लेकर जारी नए आदेश का उल्लंघन करना दंडनीय होगा। सार्वजनिक जगहों पर तेज आवाज में लाउडस्पीकर का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। बता दें कि प्रदूषण बोर्ड ने विभिन्न क्षेत्रों के लिए ध्वनि की सीमा तय कर दी है। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा, झारखंड में पर्यटन की अपार संभावनाएँ। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि झारखंड में पर्यटन की अपार संभावनाएँ हैं। यह झारखंड के विकास व राजस्व में अहम भूमिका का निर्वाह कर सकता है। प्रकृति ने झारखंड को असीम खूबसूरती प्रदान की है। उन्होंने कहा कि हमें उस पर गौर कर विकसित करने की आवश्यकता है। राज्यपाल सोमवार को राजभवन में पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग के अधिकारियों के साथ विभागीय कार्यों की जानकारी ले रहे थे। उन्होंने कहा कि झारखंड में जिस तेजी से पर्यटन के क्षेत्र में विकास होना चाहिए था, उतना नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि पर्यटन के विकास के लिए हम सभी को योजनाबद्ध तरीके से काम करने की आवश्यकता है। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। दुर्गा पूजा के अवसर पर पूरे झारखंड में होंगे सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम। दुर्गा पूजा के अवसर पर सुरक्षा के लिहाज से पूरे झारखंड में लगभग पंद्रह हजार अतिरिक्त बलों की प्रतिनियुक्ति की गई है। पुलिस मुख्यालय की ओर से झारखंड के सभी एसपी को दुर्गा पूजा के दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा सभी जिलों में होमगार्ड जवानों की भी तैनाती की गई है। साथ ही पूर्व में दुर्गा पूजा के दौरान जिस इलाकों में किसी भी प्रकार की घटना घटी है, वहां पर विशेष निगरानी रखने के लिए कहा गया है। इसके अलावा सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन का सख्ती से पालन कराने को कहा गया है। साथ ही सभी जिलों के पूजा पंडालों में दंडाधिकारी के साथ पुलिस बल की भी तैनाती की गई है। पूर्व शिक्षा सचिव अमित खरे बने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार। पूर्व शिक्षा सचिव अमित खरे को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है।
खरे झारखंड कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ में प्रधानमंत्री के सलाहकार एडवाइजर टू पीएम के रूप में उनकी नियुक्ति दो वर्ष के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर की गई है। खबरों के अनुसार कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भारत सरकार के सचिव के पद पर, जी हाँ, और पैमाने पर प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कार्यालय के सलाहकार के रूप में अमित खरे की नियुक्ति को शुरू में दो साल के लिए या अगले आदेश तक मंजूरी दे दी है। खरे बिहार झारखंड कैडर के उन्नीस सौ पचासी बैच के एक आईएएस अधिकारी हैं और उन्होंने दिसंबर 2019 में शिक्षा मंत्रालय के सचिव का पदभार संभाला था। उनकी नियुक्ति के कुछ ही समय के अंदर कैबिनेट ने 29 जुलाई 2020 को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दे दी थी। उन्हें इस महीने की शुरुआत में रिटायर किया गया था। देश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना के मिले चौदह हजार नए मामले। मंगलवार सुबह तक पिछले 24 घंटों में कुल चौदह हजार तीन सौ तेरह नए पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। यह संख्या पिछले 224 दिनों में सबसे कम है। आपको बता दें कि केरल में 24 घंटे में छह हजार नौ सौ छियानवे मरीज दर्ज हुए हैं। राज्य में इस दौरान चौरासी मरीजों की मौत भी हुई है। इस समय अवधि में, जी हाँ, इस समय की अवधि में पूरे देश में एक सौ इक्यासी लोगों ने अपनी जान गंवाई। इस दौरान कोरोना से ठीक होने वालों की संख्या छब्बीस हजार पाँच सौ उनासी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटों में संक्रमण दर एक दशमलव दो एक प्रतिशत हो गई है। पिछले 43 दिनों से कोरोना संक्रमण दर तीन प्रतिशत से नीचे दर्ज की जा रही है। बता दें कि अब तक देश में कोरोना के कुल तीन करोड़ चालीस लाख से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। देश में अब तक इस बीमारी से कुल चार लाख पचास हजार नौ सौ तिरसठ लोगों की मौत हो चुकी है। सक्रिय मरीजों की बात करें तो संख्या दो लाख चौदह हजार नौ सौ है। यह संख्या पिछले दो सौ बारह दिन में सबसे कम है। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। घरेलू उड़ानों पर लगी पाबंदी हटी। कोरोना मामलों में आई गिरावट के बाद सरकार ने उड़ानों पर कैपेसिटी कैप्स हटाने का निर्णय लिया है। नागरिक विमानन मंत्रालय ने कोरोना महामारी के बाद घरेलू उड़ानों पर लगाई गई पाबंदी में राहत दे दी है। 18 अक्टूबर से घरेलू व्यावसायिक उड़ानों में यात्रियों की क्षमता को लेकर लागू पाबंदियां हटा ली जाएंगी। मतलब है कि अब पूरी क्षमता के साथ विमान उड़ेंगे। आपको बता दें कि कोरोना के कारण 23 मार्च 2020 से शेड्यूल्ड अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन मई 2020 से वंदे भारत मिशन के तहत विशेष अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का परिचालन हो रहा है। इसके अलावा चुनिंदा देशों के साथ द्विपक्षीय एयर बबल व्यवस्था के तहत जुलाई 2020 से उड़ानों का परिचालन हो रहा है। अब अगले सोमवार से शत प्रतिशत क्षमता के साथ देश में उड़ानों का संचालन किया जा सकेगा। दोस्तों, बड़ी खबर सामने आ रही है। पूजा पंडालों में छोटे बच्चों की होगी नो एंट्री। नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने सभी दुर्गा पूजा पंडालों के समितियों को यह निर्देश जारी किया है कि दुर्गा पूजा महोत्सव के दौरान कोविड नियमों का पालन कराना सुनिश्चित करेंगे। किसी भी पूजा पंडाल में छोटे बच्चों को प्रवेश निषेध रहेगा और कोई भी नागरिक बिना मास्क के प्रवेश नहीं करेंगे। पूजा जी हाँ, पूजा पंडाल में सैनिटाइजर रखना सुनिश्चित करें। उन्होंने समितियों को पूजा पंडाल एवं आसपास साफ सफाई बरतने का निर्देश दिया है। साथ ही किसी भी तरह की समस्या पैदा होने पर या आवश्यकता महसूस होने पर निगम के कंट्रोल रूम में अपना शिकायत दर्ज करवाएं। त्वरित कार्रवाई के लिए निगम की स्पेशल टास्क फोर्स तैयार की गई है, जो 24 घंटे मुस्तैदी के साथ पूजा पंडालों में सफाई व्यवस्था आदि सुनिश्चित कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, मानव अधिकारों के नाम पर देश की छवि खराब करते हैं कुछ लोग। पीएम नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को कहा कि कुछ लोग मानव अधिकारों के नाम पर देश की छवि खराब करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने कहा कि हमें ऐसे लोगों से सावधान रहने की आवश्यकता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने बोलते हुए यह बात कही। इसके साथ ही उन्होंने मानव अधिकारों और महिलाओं के लिए किए गए कामों का भी जिक्र किया। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा, महिलाओं की सुरक्षा के लिए 700 जिलों में वन स्टॉप सेंटर स्थापित किए गए हैं। यहाँ मेडिकल, पुलिस मेंटल काउंसलिंग और लीगल हेल्प दी जाती है। इसके अलावा 650 से अधिक फास्ट ट्रैक कोर्ट भी स्थापित किए गए हैं। इनमें रेप जैसे गंभीर मामलों की सुनवाई की जा रही है।